हाथों में फाइल लेकर Crime Branch के अधिकारी सवाल जवाब कर रहे हैं और यूथ Congress अध्यक्ष srinivas बीवी एक एक सवालों का जवाब दे रहे हैं। कोरोना काल में पार्टी के सबसे सक्रिय नेता से पूछताछ की इन्हीं तस्वीरों ने Congress को आग बबूला कर दिया और अब Congress इस बहाने सीधे मोदी सरकार पर हमले कर रही है।
देश के हर व्यक्ति को निर्णय करना पड़ेगा कि क्या मुसीबत में ऑक्सीजन पहुंचाना अपराध है, क्या रेमडेसिविर का इंजेक्शन लेने में मरते हुए व्यक्ति की मदद करना अपराध है। लगता है नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि हाँ ये अपराध है, इसीलिए आज भारतीय राष्ट्रीय युवा Congress के कार्यालय में बी srinivas जी और युवा Congress की पूछताछ के लिए Delhi Police को अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी ने भेजा है।
दरअसल कोरोना के दौर में जब मरीजों के इलाज के लिए मारामारी मची है, सोशल मीडिया पर तमाम लोग अपनों की मदद के लिए गुहार लगा रहे हैं, तो इस दौर में कुछ लोग मददगार बनकर आए, जिनमें सबसे ज्यादा चर्चा में युवा Congress के अध्यक्ष srinivas बीवी भी रहे। सोशल मीडिया पर तमाम ऐसे वीडियो सामने आए जिसमें srinivas या यूथ Congress के कार्यकर्ता जरूरतमंदों तक ऑक्सीजन सिलेंडर और दवाएं पहुंचाते दिखे। अब Delhi Police की Crime Branch srinivas बीवी से जानना चाह रही है कि आखिर ऑक्सीजन सिलेंडर और दवाइयां आई कहां से, कहीं मदद के नाम पर कालाबाजारी तो नहीं की गई।
पुलिस ने दीपक सिंह के नाम कोई व्यक्ति ने पीएल डाला है दिल्ली हाई कोर्ट में। गवर्नमेंट ने नहीं कर पा रहा है काम, ये लोग कैसे कर रहा है, ये लोग कैसे मैनेज कर रहा है मदद करने में करके। तो पुलिस का उनका फ़ोन आए, लोग आए, मैंने उनको बता दिया हमने किस तरीके से माध्यम से कर रहा है, तो कैसे उनको सारे चीज़ समझा दिया। बाद में वो लेटर में लेटरहेड में भी वो लोग मांगा है, तो हमने दिया रिटर्न रिप्लाई मांगा है हमने, उसमें भी हमने उनको रिटर्न पे देंगे। देखिए कौन क्या कह रहा है, कौन क्या बोल रहा है, इसमें ध्यान नहीं देंगे।
srinivas बीवी ने Crime Branch के सवालों का जवाब तो दे दिया, लेकिन इस कार्रवाई ने कोरोना काल में नए सियासी टकराव का आगाज कर दिया है। Congress नेता राहुल गांधी ने ट्वीट किया, बचाने वाला हमेशा मारने वाले से बड़ा होता है। राहुल के इस ट्वीट के बाद पार्टी के तमाम नेता srinivas बीवी के पक्ष में उतर आए और Congress सरकार पर रेड राज का आरोप लगाया।
जब सत्ताधीश अपनी सत्ता की भूख मिटा रहे हैं और अपने अहंकार भरे बयानों से बाज नहीं आ रहे हैं, ऐसे ऐसे में Congress पार्टी, भारतीय युवा Congress और हमारे अध्यक्ष युवा Congress श्री बी srinivas पर रेड राज, रेड धर्म की अनुपालना कर आदरणीय मोदी जी और अमित शाह जी ने एक शर्मनाक उदाहरण पेश किया है।
उधर Congress के इन हमलों के बीच Delhi Police की दलील है कि ये कार्रवाई हाई कोर्ट के निर्देश पर की जा रही है। हाई कोर्ट ने दीपक सिंह नाम के शख्स की याचिका पर पुलिस को दवाओं के अवैध वितरण को लेकर नेताओं की जांच करने को कहा है। बीजेपी नेता भी महामारी के दौर में कालाबाजारी को रोकने के लिए ऐसी कार्रवाई को जायज ठहरा रहे हैं।
Crime Branch की टीम अकेले आम आदमी पार्टी या Congress के पास अकेले नहीं जा रही है। जैसा कि मुझे आज मालूम चला कि srinivas जी के पास भी आज गई थी, वैसे ही परसों एक Crime Branch की टीम मेरे पास भी आई थी, तो उन्होंने इंक्वायरी करी और स्टेटमेंट लेके चली गई। तो इस प्रकार से जिस प्रकार से आज रणदीप सिंह सुरजेवाला जी ने बयान देकर जिस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल किया कि नरेंद्र मोदी जी इसको करवा रहे हैं, ये इसकी मैं तीव्र शब्दों में निंदा करता हूं।
सिर्फ Congress ही नहीं, इससे पहले Delhi Police आप विधायक दिलीप पांडे से भी पूछताछ कर चुकी है। दिलीप पांडे भी सोशल मीडिया के जरिए लगातार लोगों की मदद करने में सक्रिय थे। अब Congress नेता srinivas भी Crime Branch की जांच के दायरे में आए हैं, जिसे लेकर केंद्र पर Congress ने हमले तेज कर दिए। दिल्ली से आनंद पटेल के साथ आज तक ब्यूरो।